Hello everyone, this is Dr.Jeevesh yadav. तो आज की क्लास में अपन जो है ashtanga hridayam जो है स्टार्ट करेंगे। अभी तक अपन लोगों ने चरक संहिता का इंट्रोडक्टिव पार्ट देख लिया, उसके एमसीक्यू देख लिया, ठीक है, जो इंपॉर्टेंट्स थे। इसके बाद में सुश्रुत संहिता हमने देख लिया, सुश्रुत संहिता के इंट्रोडक्टिव पार्ट, ठीक है। और आज की जो क्लास है उसमें अपन जो है ashtanga hridayam का जो है इंट्रोडक्टिव पार्ट देखेंगे। साथ ही साथ अपन ये भी देखेंगे कि जो आपका सुश्रुत संहिता है उसमें क्या क्या एमसीक्यूज बन सकते हैं, ठीक है। जो अपन लोग इंट्रोडक्टिव पार्ट पढ़े हैं उसमें से बहुत सारे इंपॉर्टेंट आते हैं, उसको अपन लास्ट में देखेंगे, ठीक है। तो लेक्चर को ध्यान से सुनिएगा, ठीक है। और इस नोट्स का मैं पासवर्ड भी रखूँगा, ठीक है। और तो स्टार्ट करते हैं आज की जो क्लास है वो। कल का जो आप लोगों का रिस्पॉन्स था बहुत अच्छा था, देख करके मेरे को बहुत अच्छा लगा कि बहुत सारे मैक्सिमम जो बच्चे हैं उन्होंने आंसर किए, ठीक है। तो ये चीज़ को आप ध्यान रखना। तो ऐसे ही करो, ठीक है, धीरे धीरे प्रैक्टिस करो। लास्ट में मैं एक मेजर जो है आपका क्वेश्चन बैंक लाऊँगा, ठीक है, जिसमें से मैक्सिमम क्वेश्चंस आपको आ जाएंगे, ठीक है। कोशिश करेंगे अपन ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ों को रिवाइज करने का। तो अभी जो है अपन संहितास को ही लेकर के चलेंगे और उसी को ही कंटिन्यू करेंगे। तो आज स्टार्ट करते हैं ashtanga hridayam का जो वैशिष्ट्य है, ठीक है। यहाँ पे आपका बोला गया है अष्टांग जो हृदय है, ठीक है, उसमें क्या है, जो निदान स्थान है, निदान स्थान है उससे पहले क्या है, शरीर स्थान का वर्णन किया गया है। तो निदान स्थान से पहले किसका वर्णन किया है, शारीर स्थान का वर्णन किया गया है। ये चीज़ आपको याद रखना है। निदान स्थान से पहले क्या है, शरीर स्थान का वर्णन किया गया है, किसमें, ashtanga hridayam में। क्वेश्चन अगर आ जाए कि निदान स्थान से पहले शरीर स्थान का जो है वर्णन किसमें है, तो ashtanga hridayam में, ठीक है। आगे चल करके उसको देखेंगे भी। फिर कल्प सिद्धि स्थान का एक साथ वर्णन किया गया, तो ashtanga hridayam में जो कल्प और सिद्धि स्थान है दोनों को एक साथ बता दिया गया है। अभी अपन अध्याय जो आपके चैप्टर्स के जो पार्टिसिपेशन जो किए गए हैं उसको अपन देखेंगे कौन से कौन से है। तो उसमें क्या है, जो आपका कल्पना सिद्धि है, जैसे आपके आचार्य चरक हो गए, सुश्रुत हो गए, ठीक है, इन्होंने कल्पना और सिद्धि को अलग अलग बताया था, कल्प सिद्धि को सॉरी कल्प और सिद्धि को अलग अलग बताया था। लेकिन यहाँ पे आपका जो, अ, आचार्य जो वाग्भट जी हैं, ठीक है, ashtanga hridayam में, उन्होंने क्या है एक साथ दोनों का वर्णन कर दिया है। इसके अलावा द्रव्य प्रकरण में कुछ नवीन एवं विशिष्ट द्रव्यों का उल्लेख किया है। तो जो द्रव्य प्रकरण है उसमें क्या है, कुछ नवीन तथा विशिष्ट जो द्रव्य है उनका उल्लेख किया है। जैसे कि एग्जाम्पल के लिए आपका हरितक्यादि वर्ग में क्या है, अदरक आदि एवं आपका जो गृजनक है, ठीक है, उसका जो है गृंजनक का मिल्ली जो है वर्णन किया है, ठीक है। तो आपका हरितक्यादि वर्ग में अदरक हो गया, ठीक है, गृजनक हो गया, इनका जो है मिल्ली वर्णन किया है। तो ये चीज़ को आपको याद रखना है। इसके अलावा आग्नेय द्रव्य का ग्रंथ के अंत में रोग अनुसार उल्लेख किया गया है। तो ये चीज़ याद रखना, जो आग्नेय द्रव्य है उनका कहाँ पे वर्णन है, तो ग्रंथ के अंत में रोग के अनुसार बताया है, रोगानुसार बताया उन्होंने, ठीक है।
क्लियर? Then आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे आपका बोला गया है, अब इस आग्नेय द्रव्य जो प्रकरण है उसमें आपका बोला गया है अनेक नवीन आग्नेय द्रव्य का उल्लेख अष्टांग हृदय की मौलिक then है। जैसे कि, जैसे कि कैसे, ठीक है, तो अनेक जो नवीन जो आपके आग्नेय द्रव्य बताए गए हैं उनका जो उल्लेख मिलता है वो अष्टांग हृदय की ही then है। अब जैसे कि आपका बोला गया है प्रमेह में आमलकी का प्रयोग, ठीक है, प्रमेह में आमलकी का प्रयोग, प्लीहा रोग में पिपली का प्रयोग, वात रक्त में गुड़ुची का प्रयोग, वात कफज विकारों में हरितकी का प्रयोग, वस्ती विकारों में क्या है शिलाजतु का प्रयोग, छर्दी रोग में लाजा का प्रयोग, ज्वर में मुस्तापरपट का प्रयोग तथा स्थौल्य में क्या है रसांजन का प्रयोग, ये मेनली बताया गया है। तो प्रमेह में जैसे कि आमलकी का प्रयोग, ये नया चीज़ बताया उन्होंने, मौलिक then है, नवीन then. प्लीहा रोग में पिपली हो गया, वात रक्त में गुड़ुची हो गया, वात कफज विकारों में हरितकी हो गया, वस्ती विकारों में शिलाजतु हो गया, छर्दी रोग में लाजा का प्रयोग, ज्वर में मुस्तापरपट का प्रयोग और स्थौल्य में रसांजन का प्रयोग। तो ये जो नए नए प्रकार के आपका जो आग्रह नए द्रव्य हैं, ठीक है, रोग अनुसार जो उन्होंने बताया ये उनकी then है, मौलिक then है। तो ये चीज़ आपको याद रखना है। Then आगे बढ़ते हैं। तो विपाक के विषय में क्या बोला गया है, तो विपाक जो होता है आज्ञा विपाक की जो परिभाषा है, ठीक है, वो आपको अष्टांग हृदय के अनुसार याद रखना है। विपाक की परिभाषा क्या बोला गया है, तो विपाक की परिभाषा बोला गया है जठर अग्नि संयोगात चौदेति रसाना रसाना अंतम रसानाम परिणाम अंते स विपाक इति स्मृता, ठीक है, यानी कि जो जठराग्नि संयोग के पश्चात, ठीक है, जो आपका रस का ज्ञान होता है उस रस के अंत में, ठीक है, रस के अंत में जो आपका जो ज्ञान होता है उसे अपन क्या बोलते हैं, परिणाम के अंत में जो आपका ज्ञान होता है उसे विपाक कहते हैं, ठीक है, विपाक इति स्मृता। तो कभी कभार क्या होगा, ये कोटेशन ही पूरा प्लॉट कर देगा, तो ये डेफिनेशन आप लोग को याद रहना चाहिए। और क्या करेगा कि विपाक को बताइए करके आपको पूछा जाएगा, ठीक है, अष्टांग हृदय के अनुसार विपाक का डेफिनेशन है करके, या फिर आपका प्रॉपर पूछ देगी ये किसका डेफिनेशन है, blank fill in the blank हो जाएगा, ठीक है। तो आपको याद रखना है ये अष्टांग हृदय में विपाक का आपका जो है डेफिनेशन है कि जठर अग्नि का संयोग के पश्चात जो रस प्राप्त होता है और रस के परिणाम के अंत में जिसका ज्ञान होता है उसे अपन क्या बोलते हैं, विपाक कहते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ को आपको याद रखना है। Then बात करते हैं विचित्र प्रत्यरब्ध का जो सिद्धांत है वो वाग्भट ने अष्टांग हृदय की ही मौलिक then है। जो आप सामान्य प्रत्यरब्ध विचित्र प्रत्यरब्ध पढ़ते हो ना, ठीक है, सामान्य प्रत्यरब्ध हो गया, विचित्र प्रत्यरब्ध हो गया, किसके अंतर्गत पढ़ते हो, प्रभाव के अंतर्गत पढ़ते हो, ठीक है। तो उसका जो then है ये विचित्र प्रत्यरब्ध किसकी then है, तो वाग्भट की देन है, अष्टांग हृदय की मौलिक then है। इसके अलावा भेषज कल्प अध्याय, भेषज कल्प अध्याय तो कल्प स्थान के सिक्स में स्वरस क्वाथ आदि औषध कल्पनाओं की मात्रा का विधान बताया गया है। तो भेषज कल्प जो अध्याय है, कल्प स्थान का जो सिक्स चैप्टर है उसमें स्वरस क्वाथ जो आपके हैं, ठीक है, उनके औषधियों की कल्प की मात्राओं का विधान बताया गया है। Then आगे बढ़ते हैं।
तो यहाँ पे आपका आगे क्या बोला गया है, दोष धातु मल विज्ञान अध्याय, ठीक है, दोष धातु मल विज्ञान जो अध्याय है, ठीक है, सूत्र स्थान के इलेवन चैप्टर, उसमें आपका क्या बोला गया है, तो सूत्र स्थान के इलेवन चैप्टर में धातुओं एवं मलों को एक एक विशिष्ट कर्म का निर्धारण किया है अष्टांग हृदय की मौलिक then है। मतलब ऐसा बोला गया है कि आपका जो आपका सूत्र स्थान है, अभी पढ़ेंगे, ठीक है, जो आपका सूत्र स्थान है, ठीक है, उसका जो आपका इलेवन चैप्टर है दोष धातु मल विज्ञान अध्याय, ठीक है, उसमें जो धातु है और मल है उनके प्रॉपर एक एक के विशिष्ट कर्म बताए हैं किसने, अष्टांग हृदय ने। ये भी क्या है, अष्टांग हृदय की ही मौलिक then है। अष्टांग हृदय में रक्त को केवल दुष्य माना गया है, ठीक है, तो ये चीज़ याद रखना, अष्टांग हृदय में केवल रक्त को क्या है, दुष्य माना गया है। अष्टांग हृदय में, अष्टांग हृदय में, अष्टांग संग्रह में दोष व दुष्य दोनों माना गया है। जो रक्त है उसको दोष भी माना गया है और दुष्य भी माना गया है, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखना। अष्टांग हृदय में जब बोला जाए कि रक्त को माना गया है तो दुष्य माना गया है, ठीक है, और जब अष्टांग संग्रह में बोला जाए तो अष्टांग संग्रह में दोष और दुष्य दोनों माना गया है, ठीक है, रक्त को। तो ये चीज़ आपको याद रहना चाहिए। बहुत बच्चे कंफ्यूज होते हैं ये चीज़ में, अष्टांग हृदय, अष्टांग संग्रह। अष्टांग हृदय पूछा जाए तो रक्त को दुष्य माना गया है और अष्टांग संग्रह जब बोला जाए तो दोष और दुष्य दोनों माना गया है। यहाँ तक क्लियर हुआ? Then आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे आपका अगला जो बोला गया है वो स्नेह विधि अध्याय बताया गया है। तो स्नेह विधि अध्याय में क्या बोला गया है, स्नेह विधि अध्याय में सूत्र स्थान का जो आपका सिक्सटीन चैप्टर है उसमें सात सद्य स्नेह योगों का उल्लेख आया है, ठीक है। तो स्नेह विधि अध्याय के सूत्र स्थान के जो सिक्सटीन चैप्टर है उसमें सात आपके सद्य स्नेह योगों का वर्णन आया है। तो स्नेह विधि अध्याय में कितने योग जो आपके योग है, स्नेह के योग हैं उसका वर्णन आया है, ठीक है। सद्य स्नेह के कितने योगों का वर्णन है, ऐसा करके अगर एग्जाम में क्वेश्चन आए तो टोटल सेवन, ठीक है, सेवन आपके क्या है स्नेह विधि अध्याय में सद्य स्नेह योगों का वर्णन है। इसके अलावा यंत्र शस्त्र प्राण में, सॉरी यंत्र शस्त्र प्रकरण में जो आपका शल्य निर्घातनी नाड़ी तथा अस्मरी हरणी, अस्मरी हरण जो आपका यंत्र है उसका वर्णन है, ठीक है। तो यंत्र शस्त्र प्रकरण में शल्य निघातनी जो आपका नाड़ी है, ठीक है, और आपका अस्मरी हरण जो आपका यंत्र है उसका वर्णन आया है। तो ये चीज़ भी आपको याद रखना है। फिर बात करते हैं मूल गर्भ जो प्रकरण है, मूल गर्भ प्रकरण में जो का कौन सा चैप्टर है, शारीर स्थान का थर्ड चैप्टर, ठीक है। तो शारीर स्थान का थर्ड चैप्टर मूल गर्भ प्रकरण में दो विषकंभक नामक मूल गर्भ बताए गए हैं जो क्या है, शस्त्र साध्य हैं, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखना कि मूल गर्भ जो प्रकरण है, कौन सा चैप्टर है, शरीर स्थान का थर्ड चैप्टर, ठीक है, अष्टांग हृदय का, उसमें क्या है, दो विषकंभक जो आपके नामक जो मूल गर्भ है उसका जो है शस्त्र साध्य बताया गया। ये आपके बी एच यू के एग्जाम में आया था कि दो विषकंभक नामक मूल गर्भ है अष्टांग हृदय के अनुसार शस्त्र साध्य, तो आपको याद रखना है। फिर उसके बाद में आगे बढ़ते हैं।
तो प्रथमतः अष्टांग हृदयकार द्वारा मर्म प्रकरण शारीरिक स्थान का जो फोर्थ चैप्टर है, ठीक है, उसमें क्या है आपका धमनी मर्म का वर्णन किया गया है। इस प्रकार हृदय ने, हृदयकार ने, जो अष्टांग हृदयकार हैं उन्होंने आपका षड्विध मर्म का बताया है, ठीक है। जो षड्विध मर्म है वो किसने माना है ऐसा बोला जाए तो अष्टांग हृदय ने माना है, ठीक है। षड्विध मर्म किसने माना है? अष्टांग हृदय ने माना है। प्रथमतः अष्टांग हृदयकार द्वारा मर्म प्रकरण बताया गया है जिसमें शरीर स्थान के फोर्थ चैप्टर में धमनी मर्म का वर्णन किया गया है, ठीक है। इस प्रकार जो है हृदयकार ने क्या है षड्विध जो मर्म है वो बताया है। तो ये चीज़ आपका पूछा जाता है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। षड्विध मर्म किसने माना है ऐसा करके पूछा जाए तो आपको याद रखना है षड्विध जो मर्म है वो किसने माना है? अष्टांग हृदय ने। फिर चिकित्सा प्रकरण में अनेक नवीन योगों का निर्देश दिया गया है। तो चिकित्सा जो प्रकरण है उसमें अनेक नवीन जो योग है उसका निर्देश दिया गया है। जैसे कि अगर बात करें तो अर्श में क्या है जो आपका सूरनपुट पाक, ठीक है, रस है, उसका प्रयोग करने के विषय में बताया गया है। जो अतिसार है उसमें दाढ़ी मस्तक चूर्ण का प्रयोग करने के विषय में बताया गया है। उदर रोगों में क्या है अयस्कृत का प्रयोग करने के विषय में बताया गया और पांडु रोग में क्या है पांडुर्वटक आदि का प्रयोग करने के विषय में बताया है। तो अर्श में क्या है सूरनपुट पाक का प्रयोग, अतिसार में दाढ़ी मस्तक चूर्ण का प्रयोग, उदर रोग में अयस्कृत का प्रयोग और पांडु रोग में क्या है जो आपका मंडूर वटक है उसके प्रयोग के विषय में बताया है। तो ये चिकित्सा में अनेक नवीन योगों का वर्णन किया गया है। तो कुछ एग्जाम्पल्स जो मैं यहाँ पे इंपॉर्टेंट बताया हूँ उसको याद रखना, ठीक है। अर्श में पूछा जाए तो सूरनपुट पाक, अतिसार में दाढ़ी मस्तक, उदर रोग में अयस्कृत और पांडु रोग में मंडूर वटक। Then आगे बढ़ते हैं तो नेत्र रोग में भी अनेक नवीन योगों का निर्देश है। तो जो नेत्र रोग है उसमें भी अनेक प्रकार के नवीन योगों का जो है निर्देश बताया गया है। जैसे कि तिमिर में गंधक युक्त अंजन का प्रयोग, ठीक है, ये आपका रेफरेंस देखने को मिल जाएगा, ठीक है, तथा जो है आपका पारदयुक्त अंजन का प्रयोग, ठीक है। तो तिमिर में अपन क्या है गंधक युक्त अंजन भी प्रयोग कर सकते हैं तथा पारदयुक्त अंजन का प्रयोग, ठीक है। तो ये आपको देखने को मिल जाएगा रेफरेंस। इसके अलावा इसके अलावा पाशुपात योग, ठीक है, पाशुपात योग, ताम्र, तुत्थ, रसांजन, रीतिपुष्प, मनाशिला, समुद्रफेन और पुष्पकाशीस का भी बहुताय प्रयोग किया गया है। इसके अलावा क्या है पाशुपात योग हो गया, ताम्र हो गया, तुत्थ हो गया, रसांजन हो गया, रीति पुष्प हो गया, मनाशिला हो गया, समुद्रफेन हो गया, ठीक है। इसके अलावा पुष्पकाशीस, इनका भी बहुताय प्रयोग बताया गया है। तो ये चीज़ को आपको याद रखना है। फिर आगे बढ़ते हैं तो आगे आपका क्या बोला गया है, जो आपका रसायन प्रकरण है उसमें अष्टांग संग्रहोक्त अनेक द्रव्यों को छोड़ करके, तो यहाँ पे आपका बोला गया है रसायन जो प्रकरण है उसमें अष्टांग संग्रह में जो भी द्रव्य बताए गए अनेक जो द्रव्य हैं उनको छोड़ करके प्रचलित वराहीकंद, गोक्षुर, सुंठी आदि द्रव्यों का वर्णन किया गया है, ठीक है। तो कौन सा अष्टांग संग्रह में जो वर्णन, जो आपके वर्णन किए गए उसको छोड़ करके रसायन जो प्रकरण है उसमें क्या है आपका वराही कंद, गोक्षुर, शुंठी आदि का वर्णन मिलता है। जबकि वजीकरण में वजीकरण में उच्चांड उच्चांड का प्रयोग किया गया है, ठीक है। तो उच्चांड का प्रयोग कहाँ पे किया गया है? तो वजीकरण में। फिर अष्टांग हृदय में उन्नीस आचार्यों का नामतः निर्देश दिया गया है। तो ये चीज़ आपको याद रखना है, अष्टांग हृदय में कितने आचार्यों का उल्लेख है? तो उन्नीस, ठीक है। नाइनटीन्थ जो आचार्य हैं, ठीक है, उनका उल्लेख आपको अष्टांग हृदय में मिलता है। जबकि अगर बात करें जिनमें अष्टांग वैद्य, अष्टांग संग्रहकार का भी क्या है, अष्टांग संग्रहकार भी मतलब उसी के अंतर्गत सम्मिलित है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको याद रखना है। फिर उसके बाद में बात करते हैं वांग भट्ट की मौलिक देन क्या है। तो ये भी यहाँ से आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अराइज होते हैं। वांग भट्ट ने क्या क्या चीज़ ऐड ऑन किया है, क्या क्या मौलिक देन है, ठीक है। जैसे सुश्रुत की बहुत सारी मौलिक देन थी, ठीक है, हमने देखा था कि बहुत सारी चीज़ें हैं जो सुश्रुत ने सुश्रुत ने दिया था, ठीक है, उससे रिलेटेड भी क्वेश्चन करेंगे तो आपको पता भी चल जाएगा कौन सा कौन सा था, ठीक है। तो यहाँ पे अपन बात करते हैं वांग भट्ट की मौलिक देन क्या है। तो वांग भट्ट की मौलिक देन में यहाँ सबसे पहले बताया गया है, परिचय बताया गया है क्या क्या चीज़ है, ठीक है, उसके विषय में। तो यहाँ पे बोला गया है वीर्य के दो तथा विपाक के तीन भेद बताए हैं, ठीक है, जो वांग भट्ट है उन्हीं ने बताए हैं, मौलिक देन है उनका, ठीक है, कि वीर्य के दो भेद बताए हैं और विपाक के तीन भेद बताए हैं। इसके अलावा बात करें पराधान पंडिता, इसके अलावा आपका पर आच्छादन अनुवर्तन वांग भट्ट की मौलिक देन है, ठीक है। ऋतु संधि के विषय में बात करें तो ऋतु संधि का काल कितना बताया है, चौदह दिन बताया है, वांग भट्ट की मौलिक देन है ये, चौदह दिन जो बताया है, ठीक है, वो किसका है, वांग भट्ट के ही मौलिक देन है। इसके अलावा बात करें तो पंच पंचमूल तथा सप्त पंचमूल, ये क्या है, वांग भट्ट की ही मौलिक देन है। तो पंच पंचमूल और सप्त पंचमूल ये किसका देन है, वांग भट्ट का ही देन है। तो ये चीज़ आपको याद रखना है। फिर उसके बाद में बात करते हैं आश्रय आश्रय संबंध, आश्रय और आश्रयी संबंध यानी कि जो भाव है वो वांग भट्ट की ही मौलिक देन है। आप लोग पढ़ते हो आश्रय आश्रय संबंध, ठीक है, आपके दोष और आपके दुष्य, ठीक है, ये आपके आश्रय और आश्रय के अंतर्गत आते हैं। तो इनका जो संबंध बताया है वो किसने बताया है, वांग भट्ट ने ही बताया है। इसके अलावा कफ के पांच भेदों का प्रथमतः जो नाम से वर्णन किया है वो किसने किया है, वांग भट्ट ने ही किया है। तो कफ के जो पांच भेद हैं उसका प्रथमतः नाम के रूप में जो वर्णन किया है किसने किया है, वांग भट्ट ने ही किया है। तो ये सारी चीज़ें आप लोग को अच्छे से याद होनी चाहिए, ठीक है। उसके बाद में ये तो एकदम मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है, आम की जो परिभाषा है ये तो सबको आपको याद रहना चाहिए। आम की जो प्रॉपर परिभाषा है, उष्मणो अल्पबलत्वेन धातूनाम अपचितम दुष्टम आशयोगतम रसामाम प्रपच्यते, ठीक है, तो ये आपको याद रहना चाहिए, ठीक है। एज it is कोई भी आपको एक चीज़ आपको दे देगा, ठीक है, तो पर्टिकुलरली जैसे कि उष्मणो अल्पबलत्वेन धातूनाम अपच-, अपचितम दुष्टम आशयोगतम रसाम, ये आपका जो है ब्लैंक कर देगा और पूछेगा ये किसका डेफिनेशन है, ठीक है। तो आपको याद रखना है ये आम का डेफिनेशन किसने दिया है, तो आंग वांग भट्ट जी ने दिया है, ठीक है।
क्लियर हो रहा होगा I hope सभी चीज़ें, ठीक है। फिर बात करते हैं वस्ती के प्रकार के विषय में। तो वस्ती के तीन प्रकार बताए हैं, कौन सा कौन सा? उत्क्लेशन, शुद्धिकर, समन समन वाग्भट की देन है, ठीक है। तो मतलब जो वस्ती के तीन प्रकार बताए गए हैं, कौन सा कौन सा? उत्क्लेशन हो गया, शुद्धिकर हो गया और शमन हो गया। ये किसकी देन है? वाग्भट की देन है। तो उत्क्लेशन हो गया, शुद्धिकर हो गया और शमन हो गया। उत्क्लेशन, शुद्धिकर, शमन, ये किसकी देन है? वाग्भट की देन है। फिर प्रतिमर्श नस्य के जो पंद्रह काल बताए हैं, ठीक है, आचार्य जो वाग्भट हैं उन्होंने क्या है, प्रतिमर्श जो नस्य है उसके कितने काल बताए हैं? पंद्रह काल बताए हैं। अब इनके विषय में भी थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। तो जो प्रतिमर्श नस्य है उसके क्या है, पंद्रह काल बताए हैं। इसके अलावा नस्य का जो काल बताया है, ठीक है, नस्य का जो काल बताया है वो बोला है कब, मतलब किस एज में देना चाहिए। तो यहाँ पे बोला गया है वाग्भट ने कि सात वर्ष से पूर्व तथा अस्सी वर्ष के बाद में नहीं देना चाहिए। मतलब सात वर्ष के बाद में अपन स्टार्ट करेंगे नस्य देना और अस्सी वर्ष से पहले तक देंगे, ठीक है, अस्सी वर्ष के बाद में नहीं देना है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको याद रखना है, मतलब सात वर्ष से नीचे के जो व्यक्ति हैं उनको नस्य नहीं दे सकते, ये आपको याद रखना है। धूमपान के विषय में बात करें तो अट्ठारह वर्ष से पूर्व नहीं देते हैं, तो अट्ठारह वर्ष से पूर्व जो है नहीं देते हैं वाग्भट के अनुसार, ठीक है, ashtanga hridayam के अनुसार जो है धूमपान का जो काल है वो अट्ठारह वर्ष के पश्चात बताया गया है। कवल के विषय में बात करें तो पाँच वर्ष से पूर्व नहीं देते, मतलब कवल जो कराते हैं वो पाँच वर्ष से कराते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ आपको याद रखना है, कवल का जो काल है ये सारे इंपॉर्टेंट है भाई, ठीक है, इसको याद रखना। तो कवल का जो काल है वो कितना बताया है, पाँच वर्ष से पूर्व। शोधन जो है वो सत्तर वर्ष के बाद में नहीं करना आना है, ठीक है। तो जो पंचकर्म में जो शोधन प्रक्रम कराते हैं वो वाग्भट जी बोलते हैं ashtanga hridayam के अनुसार सत्तर वर्ष के बाद में नहीं कराते। तो नस्य का काल कितना बताया गया है, सात वर्ष के बाद, ठीक है, और अस्सी वर्ष के पहले। पहला हो गया नस्य का काल। इसको आप अदर वे में देखो तो सात वर्ष से पूर्व, ठीक है, सात वर्ष से पूर्व और अस्सी वर्ष के बाद में अपने को क्या है, नस्य नहीं, जो है आपका नस्य नहीं कराना है। धूमपान का काल कितना बताया है, अट्ठारह वर्ष के बाद में, ठीक है। ऐसे करके इसे याद कर सकते हो, अट्ठारह वर्ष में क्या है नॉर्मली धूमपान कराते हैं, जो आपका एक युवा अवस्था होता है, ठीक है, वह अवस्था, ठीक है, उसमें अपन क्या है धूमपान कराते हैं। इसके अलावा कवल के विषय में बात करें तो कवल कब करते हैं, बच्चा कब सीख जाता है गार्गिंग करना, पाँच वर्ष के बाद में करा सीख जाता है, ऐसे करके आप याद कर सकते हो। पाँच वर्ष के बाद में जो है गार्गलिंग जो करना है, ठीक है, कवल करना है, वो सीख जाता है, ठीक है। इसके बाद में शोधन के विषय में बात किया तो शोधन, शोधन मतलब जो है आपका सत्तर वर्ष के बाद में नहीं करा सकते। क्यों नहीं करा सकते हैं तो आप लोगों को भी पता है, सत्तर वर्ष के बाद में जो धातुएं हैं वो क्षीण हो जाए रहती हैं, ठीक है, तो उसमें और दोषों को कैसे बढ़ाएंगे, ठीक है, वात दोष का प्रकोप रहेगा तो उस कंडीशन में अपने को नहीं कराना है, ठीक है। ऐसे करके थोड़ा सा थ्योरेटिकली मतलब समझ समझ के याद रखोगे तो याद होगा, ठीक है। ये चीज़ें जो हैं नस्य के पंद्रह काल तो आपको याद ही रखने हैं प्रतिमर्श नस्य के, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अब।
फिर बात करते हैं मूर्ध तैल। मूर्ध तैल तैलम, मूर्ध तैलम के कितने भेद बताए गए हैं? तो चार भेद बताए गए हैं। ये इंपॉर्टेंट है, याद रखना कौन से कौन से हैं। तो अभ्यंग हो गया, शेक हो गया, परिषेक हो गया, पिच्चू हो गया और शिरोबस्ती हो गया, ठीक है। शेक परिषेक एक ही है, ठीक है, पिच्चू और शिरोबस्ती, ठीक है। तो ये क्या है आपका मूर्ध तैल के चार भेद हो गए। वाग्भट की देन है। किसकी देन है? वाग्भट की देन है। तो मूर्ध तैल के चार भेद, अभ्यंग, शेक या परिषेक, पिच्चू और आपका शिरोबस्ती। ये क्या है आपका, किसका देन है? वाग्भट की देन है, ठीक है। इसका पंचकर्म में जब आप देखते हो तो इससे पंचकर्म वाला क्वेश्चन आता है, ठीक है। मूर्ध तैल के अंतर्गत क्या क्या चीज़ें आती हैं करके। तो मूर्ध तैल है तो कई बच्चे ऐसा तैल है ऐसा करके समझते हैं और तैल के चक्कर में क्या क्या चीज़ें आती हैं वो प्रोसीजर ही नहीं, बस कुछ होगा ऐसा करके समझते हैं। मूर्ध तैल के अंतर्गत चार चीज़ें आती हैं, ये चीज़ आपको पहले याद रहना है, अभ्यंग, सेक व परिषेक, पिच्चू और शिरोबस्ती। फिर शस्त्र की संख्या कितनी बताई है? ट्वेंटी सिक्स बताई है, ठीक है। शस्त्र की संख्या कितनी बताई है वाग्भट ने? ट्वेंटी सिक्स बताई है, ट्वेंटी सिक्स शस्त्र की संख्या। गर्भ पोषण में मेनली केदारी कुल्य न्याय से माना है, ठीक है। गर्भ का जो पोषण होता है वो किससे होता है? केदारी कुल्य न्याय के अनुसार होता है, ये मेनली माना है। इसके अलावा शरीर की जो लंबाई है वो अष्टांग हृदय ने क्या है, साढ़े तीन हस्त मानी है, ठीक है। तो साढ़े तीन हस्त किसका जो है शरीर की लंबाई मानी है, ठीक है। केदारी कुल्य न्याय गर्भ पोषण के अनुसार होता है। गर्भ पोषण के अनुसार जो है मतलब गर्भ का जो पोषण होता है वो क्या है, केदारी कुल्य न्याय में जिस प्रकार से आप पढ़ रहे हो, ठीक है, केदारी जो होती है कुल्य तक पहुंचती है, ठीक है, जो जल है उस हिसाब से आपका क्या है पोषण होता है, उसी प्रकार गर्भ का भी पोषण होता है। ये किसका माना है? अष्टांग हृदय ने माना है, ठीक है। और अष्टांग हृदय ने क्या है शरीर की जो लंबाई है वो क्या है साढ़े तीन हस्त बताया है, हस्त बताया है, याद रखना हस्त। अरिष्ट का वर्णन शारीर स्थान में किया है, तो ये चीज़ याद रखो भाई, अरिष्ट का वर्णन शारीर स्थान में किया है, ये स्पेसिफिक है, शारीर स्थान में किया है, जबकि इंद्रिय स्थान में होता है अरिष्टों का वर्णन, ठीक है। फिर उसके बाद में कल का चूर्ण का जो मात्रा है वो एक कर्ष मानी है, तो कल का और चूर्ण अगर प्रयोग है तो उसकी मात्रा एक कर्ष मानी है। नाभिनाल कर्तन की जो लंबाई है वो चार अंगुल बताया है, ठीक है। तो ये चीज़ भी याद रखना, ठीक है, कि नाभिनाल कर्तन की जो लंबाई है वो अष्टांग हृदय अनुसार कितना है, तो अष्टांग हृदय अनुसार चार अंगुल बताया गया है। देन आगे बढ़ते हैं, तो आगे आपका बोला गया है प्रजापत्य विधि में जात कर्म संस्कार बताया है। तो प्रजापत्य विधि में क्या है, जात कर्म जो संस्कार है उसका उल्लेख जो है अष्टांग हृदय ने बताया है। कपालगत जो रोग है उनकी संख्या नौ बताई है, तो कपालगत रोगों की संख्या कितनी मानी है अष्टांग हृदय ने? नौ, ठीक है। इसके अलावा अभी आप पढ़ के आओ, ठीक है, फाइनल ईयर याद ही होगा। इसके अलावा विष संकट का वर्णन वाग्भट की देन है, तो विष जो संकट है वो जो है किसका देन है? वाग्भट की देन है। जबकि विष कन्या, कहाँ पे अपन लोगों ने पढ़ा था? कल सुश्रुत संहिता पढ़े थे, वहाँ पर कल्प स्थान में, ठीक ठीक है। तो यहाँ पे आपका विष संकट जब पूछा जाए तो वाग्भट की देना अष्टांग हृदय। वाग्भट ने क्या है, उत्तर उत्तर स्थान के अंत में रसायन तथा वजीकरण का वर्णन किया है। तो ये भी याद रखना कि वाग्भट ने क्या है, उत्तर स्थान के अंत में वजीकरण और रसायन का वर्णन किया है, जबकि चरक ने क्या है, पहले ही वर्णन कर दिया है, ठीक है, चिकित्सा में, जबकि इन्होंने क्या है, उत्तर स्थान में किया है, ये याद रखना है। फिर वजीकरण जो अध्याय है वो क्या है, चालीसवां अध्याय है, जिसमें आग्नेय का वर्णन है। इन्होंने क्या है, जो वजीकरण जो अध्याय, जो फोर्टीन जो चैप्टर है, ठीक है, फोर्टी जो चैप्टर है, उसमें क्या है, आपका आग्नेय द्रव्य का वर्णन किया है। फिर सभी स्थावर विषयों में मूल मूल जो है, मूल आश्रित होने के कारण मौली संज्ञा दी है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका बोला गया जितने भी स्थावर विषय उसमें क्या है, मूल आश्रित होते हैं, ठीक है, इस वजह से उसे क्या है, मौली की संज्ञा दी है। मौली की संज्ञा किसको दी है, ऐसा करके क्वेश्चन आ जाए तो जितने भी स्थावर विष हैं, ठीक है, उनको जिनमें क्या है, मूल आश्रित होते हैं, उसे क्या है, अष्टांग हृदय ने मौली की संज्ञा दी है। इसके अलावा सभी आश्रयों में गृहस्थ आश्रय श्रेष्ठ माना है, ठीक है। तो सभी प्रकार के जो, सॉरी, सभी आश्रमों में गृहस्थ जो आश्रम है उसे श्रेष्ठ माना है। तो सभी प्रकार के आश्रमों में क्या है, गृहस्थ आश्रम को श्रेष्ठ माना है। वह दोष को स्थूण कहा है, तो दोष को स्थूण किसने कहा है, अष्टांग हृदय ने। इसके अलावा विष कन्या का जो वर्णन है वो कहाँ पे मिलते हैं, तो अष्टांग संग्रह में मिलता है, ठीक है। विष कन्या का जो वर्णन है वो अष्टांग संग्रह में मिलता है। तो ये सारे पॉइंट्स आपके याद होने चाहिए। फिर उसके बाद में बात करते हैं दंत काष्ठ की जो लंबाई है वो कितने अंगुल होना चाहिए, तो दंत काष्ठ की जो लंबाई है वो बारह अंगुल बताई है। इसके अलावा विपाक की एवं आम की जो परिभाषा है वो वाग्भट की मौलिक देन है। तो विपाक की एवं आम की जो परिभाषा है वो वाग्भट की ही मौलिक देन है। तो ये सारे पॉइंट्स आपको याद रखने हैं, ठीक है। यहाँ पे मैंने इनके टीकाओं का जो है वर्णन नहीं किया, ठीक है। तो टीकाओं को मैं जो है नेक्स्ट क्लास में जब मैं फर्स्ट इसका चैप्टर पढ़ाऊँगा, ठीक है, तब मैं बता दूंगा, ठीक है। तो यहाँ तक की सारी चीज़ें I hope आप लोगों को क्लियर हो गई होंगी, ठीक है। थोड़ा सा एक ज़्यादा नहीं पढ़ाया हूँ मैं इसमें, बस इंट्रोडक्टिव पार्ट पढ़ाया हूँ जिनसे आते हैं। इनके कुछ टीकाएँ हैं, वैसे टीकाओं से भी अब कुछ क्वेश्चन अराइज होते हैं, ठीक है, वो मैंने अभी इंक्लूड नहीं किया, बट आपको उसको भी याद करना है। जब नेक्स्ट क्लास होगा, ज़्यादा नहीं है, एक ही पेज का है, उसको मैं आप लोगों को बता दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है, यहाँ पर स्क्रीनशॉट ले लो और मेरे को भेजना है आप लोगों को, ठीक है। अब यहाँ पे इस नोट्स का जो पासवर्ड है वो भी मैं रिवील कर देता हूँ, ठीक है। तो ऋतु संधि, ऋतु संधि कितने दिन का होता है, चौदह दिन का होता है, ठीक है, ये चीज़ आपको याद रखना है। Then अपन आगे बढ़ते हैं, तो यहाँ पे अपन जो है अब क्वेश्चन पेपर प्रैक्टिस करते हैं, ठीक है। कुछ क्वेश्चंस जो रियलिटी में आपके एग्जाम में आ चुके हैं, ठीक है, और बहुत ज़्यादा प्रोबेबिलिटी है, ठीक है। कल का जो सुश्रुत संहिता है, ठीक है, उसके क्वेश्चंस मैं जो है बताऊंगा, ठीक है। आप लोग को लाइव चैट बॉक्स में आंसर देने हैं, ठीक है, क्योंकि कल आपने बहुत अच्छा परफॉर्मेंस किया है, ऐसे ही करके आपने छोटा छोटा थोड़ा थोड़ा करेंगे तो आप लोग का थोड़ा थोड़ा करके जो ज्ञान है वो बढ़ जाएगा, ठीक है। तो लाइव चैट बॉक्स में आप लोग स्टार्ट हो, ठीक है, तो सबसे पहला जो क्वेश्चन है वो क्या है, सुश्रुत संहिता के उपदेष्टा कौन है? ए है आपका आत्रेय पुनर्वसु, बी है धन्वंतरी, सी है आपका वृद्ध सुश्रुत और डी है आपका नागार्जुन। जल्दी बताओ मेरे को, जल्दी से बताओ, चैट जो बॉक्स है उसमें बताओ, लाइव चैट बॉक्स है उसमें बताओ, ठीक है। कौन सा है आंसर बताओ इसका आंसर। उपदेष्टा कौन है, कौन है उपदेष्टा? धन्वंतरी, ठीक है, उपदेष्टा कौन है? धन्वंतरी। फिर उसके बाद में सेकंड है आपका, ठीक है, लाइव चैट बॉक्स में सबके आंसर आना चाहिए मेरे को, ठीक है, सभी के आंसर लाइव चैट जो बॉक्स है वहाँ पे आप लोग को दिखाई दे रहा होगा, वहाँ पे आप लोग को अपने आंसर पुटअप करने हैं, बताने हैं। सेकंड क्वेश्चन है उसका जो आपको बताओ कि वृद्ध सुश्रुत कौन थे, तंत्रकर्ता, प्रतिसंस्कर्ता, ठीक है, बी है आपको उपदेष्टा और डी है आपको उपरोक्त सभी। क्या है वृद्ध सुश्रुत? जल्दी बताओ, जल्दी जल्दी जल्दी, क्या है वृद्ध सुश्रुत? तंत्रकर्ता, ऑप्शन ए, ठीक है। फिर उसके बाद में आपका थर्ड नंबर का क्वेश्चन है, सुश्रुत संहिता के पाठ शुद्धिकर्ता कौन है? तो कौन है? ऑप्शन ए है धन्वंतरी, ऑप्शन बी है नागार्जुन, ऑप्शन सी है चंद्रट और ऑप्शन डी है सुश्रुत। कौन है पाठ शुद्धिकर्ता? जल्दी बताओ, जल्दी जल्दी। चंद्रट, ठीक है। Then अपन आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। तो सुश्रुत संहिता के प्रथम संस्कर्ता कौन है? चलो भाई इसका आंसर बताओ मेरे को। ऑप्शन ए है सुश्रुत, ऑप्शन बी है वृद्ध सुश्रुत, ऑप्शन सी है नागार्जुन, ऑप्शन डी है चंद्रट। कौन है बताओ प्रथम संस्कर्ता, प्रथम प्रतिसंस्कर्ता सुश्रुत संहिता के? जल्दी जल्दी आंसर आना चाहिए, सभी का आंसर आना चाहिए, यहाँ पे कुछ लोगों का नहीं, सभी का आंसर आना चाहिए, जल्दी बताओ। बिल्कुल सही, यहाँ पे है आपके जो पाठ शुद्ध प्रथम प्रतिसंस्कर्ता कौन है, तो आपके हैं जो वृद्ध सुश्रुत हैं, सॉरी सुश्रुत हैं। सुश्रुत जो है प्रथम आपके प्रतिसंस्कर्ता हैं। सुश्रुत कौन है? प्रथम प्रतिसंस्कर्ता हैं, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर अपन आते हैं, तो ये वाला क्वेश्चन का आंसर बताओ भैया मेरे को कि नागार्जुन तथा धन्वंतरी तथा चंद्रट का जो काल है वह क्रमशः कौन सा है? पहला आपका ऑप्शन है पाँचवीं सदी, ठीक है, तेईस सौ पचास ईसा पूर्व, दसवीं सदी, ठीक है, इसके बाद में छठवीं सदी तेईस सौ बावन ईसा पूर्व, ग्यारहवीं सदी, ठीक है, फिर सातवीं सदी तेईस सौ चौवन ईसा पूर्व, बारहवीं सदी, ठीक है, इसके बाद में पाँचवीं सदी तेईस सौ पचास ईसा पूर्व, सत्रहवीं सदी। इसका आंसर बताओ कौन सा है? देखो यहाँ पे नागार्जुन का तो अपन यहाँ पे देख लेते हैं, ठीक है, नागार्जुन का कितना है, तो नागार्जुन का जो है वो है आपका पाँचवीं, ठीक है, नागार्जुन का क्या है, पाँचवीं सदी है, ठीक है। धन्वंतरी का कितना है, तो धन्वंतरी का है तेईस सौ पचास ईसा पूर्व, और चंद्रट का क्या है आपका दसवीं सदी। तो ये आपका पहला आंसर जाएगा, ठीक है। किसका किसका है पहला आंसर?
चलो ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर अपन आते हैं। अब तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोला गया है? तो नेक्स्ट क्वेश्चन में बोला गया है उपाय हृदय के रचयिता कौन है? कौन है भाई उपाय हृदय के रचयिता? जल्दी बताओ, उपाय हृदय के जो रचयिता हैं उनका नाम कौन क्या है? ऑप्शन ए है सुश्रुत, ऑप्शन बी है आपका जो गयादास है, ऑप्शन सी है नागार्जुन, ऑप्शन डी है आपका भास्कर। कौन है उपाय हृदय के रचयिता? ठीक है, उपाय हृदय के जो रचयिता है वो कौन है? तो नागार्जुन, ठीक है, ऑप्शन सी। फिर उसके बाद में बात करते हैं अगला जो क्वेश्चन है वो, ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर अपन आते हैं। चैट बॉक्स में सभी का आंसर आना चाहिए, ठीक है। सेवन का मेरे को आंसर बताओ, न्याय चंद्रिका टीका के टीकाकार कौन है? Option A Gayadas, option B Bhaskar, option C Chand जो आपका चक्रपाणि दत्त और ऑप्शन डी है नागार्जुन, ठीक है। जल्दी जल्दी जल्दी, ये वाला तो मैंने बहुत अच्छे से याद कराया था। टीकाकार कौन है न्याय चंद्रिका के? किसको न्याय दिलाना है? याद करो, गाय को न्याय दिलाना है, गयादास, ठीक है। किसका किसका है आंसर? ए, चलो ठीक। फिर ऑप्शन अपन नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर अपन आगे बढ़ते हैं, एट्थ नंबर का। तो भास्कर की टीका निम्न में से कौन सी है? तो भास्कर की टीका कौन सी है? तो ऑप्शन ए है आपका लघु पंजिका, ऑप्शन बी है बृहत पंजिका, ऑप्शन सी है भानुमति, ऑप्शन डी है निबंध संग्रह। कौन सा है भास्कर की टीका? जल्दी बताओ, जल्दी जल्दी। भास्कर की टीका कौन सी है? भास्कर मैंने बोला था बारहवीं सदी, बारहवीं सदी इनका काल है, ठीक है। बारह घंटे में क्या हो जाता है? सूर्य छोटा हो जाता है, लघु पंजे समान दिखाई देता है उसकी किरणें, लघु पंजिका, ठीक है। फिर उसके बाद में बात करते हैं भानुमति टीका के टीकाकार कौन है, जल्दी बताओ इसका। ऑप्शन ए है गयादास, ऑप्शन बी है भास्कर, ऑप्शन सी है आपका चक्रपाणि दत्त और ऑप्शन डी है चंद्रट। कौन है भानुमति के? ये जल्दी बताओ। भानु, भानु किसका पर्याय है? सूर्य का, ठीक है। और सूर्य क्या होता है? ग्यारह घंटे में क्या हो जाता है? सूर्य चक्र, चक्र के समान दिखाई देता है, तो चक्रपाणि दत्त, ठीक है। ये आपका ए I P G T का क्वेश्चन है, ठीक है, 2017 में पूछा गया था ये, ठीक है। तो ये चीज़ आपको याद रखना, भानुमति टीका के टीकाकार कौन है करके 2017 का क्वेश्चन आया था ये। Then आगे बढ़ते हैं, चैट बॉक्स में सभी का आंसर आना चाहिए मेरे को, ठीक है। बहुत बच्चे बहुत अच्छा कर रहे हैं, ठीक है, अच्छा लग रहा है मेरे को देख करके, मेरे भी मज़ा आ रहा है ये चीज़ में, ठीक है। फिर बात करते हैं भास्कर गोविंद घाणेकर की टीका निम्न में से कौन सी है, कौन सी है बताओ। ऑप्शन ए है आयुर्वेद रहस्य दीपिका, सेकंड है आपका आयुर्वेद तत्व दीप संदीपिका, उसके बाद में है आपका सी है आयुर्वेद संदीपिका, डी है आपका आयुर्वेद प्रकाश। कौन सा है? भास्कर गोविंद घाणेकर। जल्दी बताओ, भास्कर गोविंद घाणेकर की जो टीका है उसका नाम क्या है?
किसके पास है रहस्य? तीनों के पास है रहस्य, भास्कर के पास भी है, गोविंद के पास भी है और गाडेकर के पास है, ठीक है। तो रहस्य किसके पास है? तीनों के पास है। तो आयुर्वेद रहस्य दीपिका, ये उत्तराखंड 2016 में आपका जो एग्जाम हुआ था उसमें पूछा गया था, ठीक है। तो ये चीज़ आपको याद रखना है, ठीक है, उससे ये क्वेश्चन था। फिर आगे बढ़ते हैं। फिर उसके बाद में आपका अगला नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है कि सुश्रुत संहिता में स्वभाव यानी कि प्रभाव को क्या बोला जाता है? सभी का ऑप्शन आंसर आना चाहिए, जल्दी बताओ इसमें, ठीक है। ए है आपका अदर्श आदर्शी अविचार, बी है आपका कर्म कार्य, सी है आपका अमीमांसा अचिंत्य और डी है आपका कर्मगुण। क्या बोला जाता है? तो ये आपका बोला जाता है प्रभाव को सुश्रुत ने क्या बोले हैं? स्वभावता अमीमांसा अचिंत्य बोले हैं, ठीक है। अरुणाचल प्रदेश का जो आपका एग्जाम हुआ था 2007 का, ठीक है, उसमें ये क्वेश्चन आया था, ठीक है, ये आपको याद रखना है। देन अपन आगे बढ़ते हैं। तो सुश्रुत ने सुश्रुत संहिता में कुल कितने रोगों का वर्णन है ये बताओ भाई मेरे को जल्दी चैट बॉक्स में। ऑप्शन ए है 1121, ऑप्शन बी है 1122, ऑप्शन सी है 1120, ऑप्शन डी है 1119। जल्दी बताओ चैट बॉक्स में, मेरे को आंसर आना चाहिए सभी का। बी एच यू 2013 में ये आपका क्वेश्चन पेपर में आया था, बी एच यू के 2013 का जो क्वेश्चन पेपर है, ठीक है, उसमें आपका पीजी का जो एग्जाम हुआ था उसमें आया था। कितने हैं? बिल्कुल सही, ऑप्शन सी 1120, ठीक है। उसके बाद में अपन आगे बढ़ते हैं। तो सुश्रुत संहिता में सर्वप्रथम सर्वप्रथम वर्णन किया गया है किस चीज़ का, जल्दी बताओ। ऑप्शन ए है आपका मध्यम पंचमूल, ऑप्शन बी है आपका जीवनी पंचमूल, ऑप्शन सी है आपका पंच पंचमूल और ऑप्शन डी है उपयुक्त सभी। जल्दी बताओ, जल्दी जल्दी चैट बॉक्स में सबका आंसर आना चाहिए, जल्दी बताओ क्या है, इसका पहले वर्णन किया है। ये भी आपका बी एच यू के एग्जाम 2015 में क्वेश्चन आया था यहाँ पर से, बी एच यू 2015 में, बिल्कुल सही, ऑप्शन सी पंच पंचमूल, ठीक है। फिर आगे बढ़ते हैं अपन लोग। सुश्रुत संहिता में चिकित्सा स्थान के अनागतवाद प्रतिषेधी अध्याय में वर्णन किया गया है, किसका वर्णन किया गया है बताओ इस अध्याय में। पहला है ऑप्शन दिनचर्या, बी है आपका स्वास्थ्य, सी है आपका व्रण और डी है आपका ए और बी दोनों। क्या चीज़ है बताओ। ये भी आपका कब आया था, ये जो है आपका क्वेश्चन, इससे भी क्वेश्चन पुटअप हुए हैं, ठीक है। एम पी पी एस सी 2015 में आपका क्वेश्चन आया इससे, बताओ क्या आंसर। बिल्कुल सही, दिनचर्या, ठीक है, एम पी पी एस सी में इससे क्वेश्चन आया है 2015 में। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन में अपन आते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आया है अतिसार चिकित्सा में वर्णन किया गया है। ऑप्शन ए है आपका दोष कर्मज व्याधि, ऑप्शन बी है आपका सिर्फ कर्मज व्याधि का, ऑप्शन डी है सी है आपका दोष सहज व्याधि और ऑप्शन डी है जन्मकृत दोषज व्याधि। कौन सा है बताओ, अतिसार चिकित्सा में किसका वर्णन किया गया है, जल्दी बताओ, आंसर आना चाहिए।
ये आपका उत्तराखंड के 2014 के एग्जाम में ये क्वेश्चन आया था, ठीक है, बिल्कुल सही ऑप्शन है, ठीक है, दोष कर्मज व्याधि। फिर नेक्स्ट बढ़ते हैं, सुश्रुत संहिता के उत्तर तंत्र अध्याय 64 में किसका वर्णन किया गया है? ऑप्शन ए है दिनचर्या, ऑप्शन बी है ऋतुचर्या, ऑप्शन सी है स्वास्थ्यवृत्त और ऑप्शन डी है उपरोक्त सभी। बताओ जल्दी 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 जल्दी, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये बहुत इंपॉर्टेंट, दो बार क्वेश्चन आया है ये। कहाँ कहाँ आया है आपका? एक तो आपका जामनगर 2012 में ये क्वेश्चन पूछा गया था, एक आपका एनआईए का जो एग्जाम हुआ था 2001 में, उससे भी इससे क्वेश्चन आया है, बहुत इंपॉर्टेंट है। सुश्रुत संहिता के उत्तर तंत्र अध्याय 64 में किसका वर्णन है? बिल्कुल सही, ऑप्शन सी स्वास्थ्य रीति, ठीक है। फिर बात करते हैं सुश्रुत की देन है, क्या है भाई सुश्रुत की देन है? ऑप्शन ए है आपका आचार रसायन, ऑप्शन बी है आपका बुद्धि मेधागण और ऑप्शन डी सी है आपका ए बी दो और ऑप्शन डी है कोई नहीं। क्या है सुश्रुत की देन? देखो आचार रसायन तो इतना तो आप लोगों को क्लियर होगा, आचार रसायन किसकी देन है? चरक की देन है। अब चरक की देन है तो बाकी आपका ऑप्शन तो कैंसिल ही होता है, ठीक है। एक तो ये दो ऑप्शन बनेंगे, कोई नहीं या फिर बुद्धि मेधागण। बुद्धि मेधागण है आपका, ठीक है। बुद्धि मेधागण जो है वो कि किसकी देन है? आचार्य जो सुश्रुत है उनकी देन है, इसको आपको याद रखना है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका जो है ये आपका क्लियर होता है, ठीक है। तो इतना ही अपन यहाँ पे देखते हैं, ठीक है। तो आज का जो क्वेश्चन है, ठीक है, इतना ही अपन देखेंगे। नेक्स्ट क्लास में मैं जो है इसके आगे आप लोगों को बताऊंगा। मे भी पॉसिबल है कि अभी अपन लोग जो है पूरा संहिता ही की क्लास करें, ठीक है। सब्जेक्ट वाइज जो है क्लासेस थोड़े चांसेस कम है, ठीक है, तो अभी संहिता की ही क्लास अभी चलेगी, ठीक है। तो यहाँ पे आपका जो है क्वेश्चन जो जो आपके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर में रिपीट हुए हैं मैंने आप लोगों को करा दिए, ठीक है। तो इनको दो तीन बार जो है लेक्चर्स को सुनिए, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट लेक्चर है, बेनिफिट तो आप लोग को हो ही रहा होगा, आप लोगों को खुद को पता है, ठीक है, क्योंकि मैं भी मेहनत कर रहा हूँ, ठीक है। तो आज की जो क्लास है वो यहीं पे अपन एंड करते हैं। नेक्स्ट जो क्लास रहेगा, ठीक है, उसमें अपन इसके आगे देखेंगे, ओके, ठीक है। तो फिर thank you class.